We are continuing with the principles of equality. So one of them is stereotyping. Dekhye, equality क्यों बरकरार नहीं रहती? क्योंकि एक फिनामेना है stereotyping का, जिसका मतलब हम पहले से assume कर लेते हैं, कि एक ग्रूप में कोई खास बात है जो दूसरों में नहीं है, और हम बगएर सबूत के और बगएर उसको जांचे उसकी evaluation या assessment किये, उस खुबी या खामी को किसी एक के साथ नथी कर देते हैं, consistently इसको हम stereotyping कहते हैं. So it explains simple, relatively fixed beliefs about the characteristics shared by individuals or an identified group, कोई ग्रूप है, कोई भी, तो आपने पहले से सोच लिया कि अच्छा, इसके अंदर तो ये खसूसियत है, फलाँ लोग तो इस तरह के होते हैं, ठीक है, जैसे हमारे हम मुक्तरिफ जातों के बारे में, मुक्तरिफ कास्ट के बारे में, पहले से मज जूद ख्यालात हैं, कि फलाँ तो इस तरह के लोग होते हैं, फलाँ इस तरह के होते हैं, या औरते ऐसी होती हैं, मर्द ऐसे होते हैं, जब बच्चे तो यही करेंगे, या बजर्ग तो होते ही चिड़ चिड़े हैं, तो ऐसी बात जो आप किसी के साथ बगएर evidence के fix कर दे हैं, और फिर उसको उसी तरह ही समझा जाएं, इसको हम stereotyping कहते हैं, अच्छा एक और दिल्चस्प बाज यह है, कि stereotypes जो हैं, उनको इस लफ्स के जो अपनी spirit है, वो positive नहीं है, मसलना कहा जाएं, जी फलाँ तो बड़ा बहादूर, फलाँ ग्रुप जो है, वो बड़ा होते हैं, भई, बजाहर आपके लिए वो खूबी है, लेकिन क्या वो इनसान नहीं, उनको क्यों रोने से मना किया, अच्छा खवातीन जो हैं, उनको शाय होना चाहिए, उनको पीछे हट के बात करनी चाहिए, क्यों भई, जहां उनका हक होगा, उनको भी बात करने की अजा की तोर पर जैसे अभी हम बात कर रहे थे, क्यों ओरतों की बात होती है, वो तो जजबाती है, वो emotional है, उन्हें तो ये करना है सब, और जैसे Muslims हैं, तो fanatical about religion, अब वो जो Islamophobia की भी term दुनिया के अंदर चली, कि भई, लोगों ने पहले से ही सोच लिया, कि जो Muslims होंगे, वो क कुली तोर पर कोई वजूद नहीं, क्योंकि individual actions होते हैं, हर जगा पर हर तरह की मिसाले मुझूद हैं, अच्छी भी मुझूद हैं, बुरी भी मुझूद हैं, तो हम इन principles को follow करेंगे, ताके हम ethnicity के जो हमारे problems हैं, वो ना बने, फिर हम देखते हैं कि language reflects attitudes, जब हमने अभी ब कि चयदा होतें, क्या पताה on? क्यों hawती और आ, क्यों है beyond Canada, मुझक, अवजूद पकौन के लोग क्या हिसीत? बढ़ों की हैं? चोटों की क्या है? और तो और जो उसके घर में उसको एधर एंवायर्मेंट है, वहां की चीजों की क्या हिसीत है? मझाहरे Fुतरत की क्या हिस्य जाते हैं एडल्स के अलफाज उनके अटिचूड उनके बहेवियर यह सब डिसाइड करते हैं अपने बच्चों के लिए हम किसी चीज की तरफ नापसंदीद्गी से देखते हैं और बच्चा हमारे जेस्टर को जान जाता है और उस चीज को नापसंद करना शुरू कर देते ह आपने देखा होगा मां है बच्चे की तो वो अपनी मां की तरफ उसका बड़ा प्यार महबद का रिष्टा है वो बड़ा उसको रिस्पेक्ट देती है बच्चे कुदरती तोर पर अपनी नानी या ग्रैंड मदर के साथ अटैच हो जाते हैं क्योंकि वो समझते हैं हमारी इसमें से बड़ी जल्दी पहचान जाते हैं क्योंकि उनके पारेंट्स का आटिश्यूट डिफरेंट होता है इसी तरह आप घर से बाहर निकलेंगे जिन चीजों को आप पसंद करेंगे आपके बच्चे खुद बखुद उनको पसंद करेंगे जिन चीजों पर आप नाप इसमाल करना जैसे अभी मैंने आपको मिसाल दी किसी के बारे में भी ऐसी बात कह देना रंग या नसल या कद या फिजिकल जो उसकी एक्जिस्टेंस है उसके बारे में कुछ ऐसा कह देना किसी के माली मौामलात के बारे में कोई बात कर देना यह वो सारी बातें जो हम एक जिन में बहुत सा ऐसा कुछ कह जाते हैं, हमारे ख्याल में वो unnoticed जाता है, ऐसा नहीं, हमारे छोटे बच्चे एक-एक लफज से सीखते हैं, और एक-एक बात का notice लेते हैं, और एक-एक बात उनके जहिन नशीन हो रही है, आने वाले दिनों में वो उनहीं रवईयों का जाते हैं, जो हमारे नौम्स बन चुके हैं, जो हमारे रवईये हैं, वो बच्चों के अंदर खुद बखुद परनप जाते हैं, और उस वो उनकी तरभियत का हिस्सा बन जाते हैं, वो सारे उनको एडवाइस नहीं किये जाते, वो उनकी observation इतनी शार्प होती है, कि वो ची प्रेकट संभाल के कहीं एक जगा रख रहे हैं, वो घर की चीजों को, लाइट्स को बिलावजा आफ कर रहे हैं, वो अपने पानी को जाया नहीं करते हैं, इस्तमाल के फौरण बाद टैप को बंद कर रहे हैं, वो बाहर से आने के पाद अपने हाथ फौरण साफ सुत्रे क तो फिर वो यह भी सीखजाते हैं आप किस गुरुप को किस तरह से डियल करते हैं किस तरह कि लोगों के साथ किस तरह से मिलते हैं आम प्यश City की तरह के आफके पेसे होते हैं लिए या वर्किंग में पीपल है उनके साथ आपका रोईया कैसा है आपके घर में आने वाले वह जो मुखतलिफ services देने वाले एजुख विया क्यों कनने वह उनके साथ आपका रोया कैसा है और तधल्य वालेज है और असाथज़ाका रोया वालेज के साथ के साथ कैसा है ये सारी बते हैं बच्चे नहायत ख़मशी के साथ observe करते हैं और deeperly inculcate करते हैं अपनी और आने वाले दिनों में इसका मुझाहिरा करते हैं.